Hey friends welcome here कैसे हैं आप सब? Hope you all are doing good जैसा कि सबको पता है, आज से नवरात्रि स्टार्ट हो गए हैं। तो इन navratron से आपके लाइफ में कौन सी खुशखबरियाँ आ रही हैं, कौन सी ब्लेसिंग्स आ रही हैं, कौन सी गुड न्यूज़ आपको मिलने वाली है, आपकी लाइफ में क्या चेंजेस आने वाले हैं, माता रानी के क्या एडवाइजेज हैं, क्या मैसेजेस हैं, क्या संदेश हैं, क्या कहना चाहती हैं वो आपसे, ये सब हम इस रीडिंग में डिस्कस करने वाले हैं। I am damn sure कि ये रीडिंग आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। ये थोड़ी सी डिटेल रीडिंग होगी एंड इसमें दो पाइल हैं, pile number one Shiv Shakti and pile number two vows and promises. जोन सा भी पाइल आपको माता रानी का जोन सा भी स्वरूप आपको अट्रैक्ट कर रहा है, आपको उसको चूज़ करना है और अपने पाइल को जाके चेक करना है। ये जनरल रीडिंग है, हो सकता है सभी से पूरी तरह से रेजोनेट ना करे, तो जितना रेजोनेट करे उतना रखें एंड लीव द रेस्ट। और अगर एक पाइल रेजोनेट ना करे तो दूसरा भी चेक कर सकते हैं। सो वेलकम पाइल नंबर वन, जिन्होंने ये ब्यूटीफुल सा कार्ड शिव शक्ति चूज़ किया है। हम लोग इस रीडिंग में चेक करने वाले हैं कि माता रानी navratron में आपके लिए क्या ब्लेसिंग्स, क्या दिव्य संदेश, आ, क्या गिफ्ट्स लेकर आई है, क्या गुड न्यूज़ आपको मिलने वाली है, क्या प्रॉब्लम्स आप फेस कर रहे हैं एंड इन फ्यूचर उनमें क्या इंप्रूवमेंट होगी एंड कैसे होगी, राइट। तो चलते हैं हम लोग रीडिंग की ओर। तो गाइज़ ये वीडियो थोड़ी सी डिटेल में होगी बिकॉज मैं अलग अलग क्वेश्चंस के आंसर्स यहाँ पे फाइंड आउट करूँगी टाइम टू टाइम शफल करके। तो सबसे पहले मैंने चेक किया है कि आप लोगों की लाइफ में क्या समस्या है। Your first card is queen of pentacles. Finance का इशू हो सकता है या फिर फाइनेंस आप लोगों की लाइफ में काफ़ी अच्छा है लेकिन स्टिल आपको किसी पर्सन का वेट है। And your second card is the sun. The sun, the sun का कार्ड मुझे ये बताता है कि आप लोगों के जो इमोशंस हैं वो एकदम से इम्बैलेंस हो जाते हैं। सम टाइम आप इम्पेशेंट हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा गुस्सा आप लोगों को आता है, सब्र नहीं हो पाता है आपको लोग, आप लोगों को लगता है कितना वेट किया जाए, कितना एफर्ट लगाए जाएं, जो रिज़ल्ट हम चाहते हैं वो क्यों नहीं मिल पाते हैं। वहीं हो सकता है आप में से कुछ लोगों को अपने बच्चों के फ्यूचर कैरियर के बारे में चिंता रहती हो क्योंकि आपके पर्सन आपके साथ नहीं है, आपको और आपके बच्चे को उन्होंने अकेला छोड़ दिया है। तो अलग-अलग लोगों के साथ अलग-अलग समस्याएं होती हैं और जो कुछ समस्याएं मुझे यहाँ पे दिख रही हैं वो मैंने आपको बता दी हैं। बट स्टिल आप आप लोग जो हो बहुत ज़्यादा नेगेटिव नहीं हो, आप लोग डिवाइन स्पिरिचुअलिटी में बिलीव रखते हो, आप लोग प्रेयर्स करते हो, आप लोग ऑप्टिमिस्टिक हो, आप लोगों को ये कॉन्फिडेंस है कि बेशक अभी प्रेजेंट में चीज़ें बहुत ज़्यादा फेवर में नहीं हैं बट फ्यूचर में फेवर में हो जाएंगी। So you guys are quite optimistic for the future कि अभी कुछ भी प्रॉब्लम है लेकिन फ्यूचर अच्छा ही होगा। आप अपने बच्चे के साथ बहुत ही कॉन्फिडेंट हैं कि फ्यूचर में रिकन्सिलेशन हो जाएगा, रीयूनियन हो जाएगा, सेपरेशन फेज ओवर हो जाएगा। और अगर आप लोगों को कोई फाइनेंस दिक्कत है तो भी आप किसी फाइनेंशियल अपॉर्चुनिटी का वेट कर रहे हैं तो आप काफ़ी कॉन्फिडेंट हैं कि आपकी एजुकेशन, आपकी नॉलेज इतनी है कि आपको बहुत जल्दी एक नया अवसर मिलेगा। और अगर किसी पर्सन का वेट कर रहे हैं, किसी रिश्ते का वेट कर रहे हैं तो भी आप कॉन्फिडेंट हैं कि वो पर्सन फाइनली आपकी लाइफ में आएगा। soulmate twin flame connection आप लोगों का हो सकता है।
एंड अगर आप बच्चे के कैरियर के लिए चिंता हैं तो भी, चिंतित हैं तो भी आपको लगता है कि फ्यूचर में सब कुछ अच्छा ही होगा। तो देखते हैं और कार्ड्स और देखते हैं कि वो कार्ड्स आपके बारे में क्या बताते हैं। Taurus, Virgo, Capricorn, sun moon, Venus rising sign में जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस आप हो सकते हैं। आप जिनके लिए रीडिंग देख रहे हैं वो पर्सन हो सकते हैं। सो, अब हम चेक करने वाले हैं कि माता रानी आपको क्या ब्लेसिंग्स दे रही है, क्या नवरात्रि आपके लिए गुड न्यूज़ ला रहे हैं। वैसे तो आप इतने ज़्यादा नेगेटिव ऑलरेडी है नहीं, बैलेंस आपकी सिचुएशन में आ रहा है। ट्विन फ्लेम soulmate कनेक्शन में आप हो सकते हैं। एंड फर्स्ट कार्ड ही जजमेंट का है, जिसमें माता रानी ये दिव्य संदेश आपको देना चाहती है कि ईश्वर आपको देख रहा है, ईश्वर आपके बारे में सब कुछ सोच रहे हैं, सब कुछ विचार कर रहे हैं। आप जितने एफर्ट्स लगा रहे हैं वो भी ईश्वर को पता है। एंड ईश्वर बहुत जल्दी आपके साथ न्याय करने वाले हैं। आप जो चाहते हो आपको मिलने वाला है। बस आप गिव अप मत करो, एफर्ट्स लगाते रहो। Your second message from Mata Rani, page of swords. Mata Rani कहती है कि जिन भी चीज़ों को लेकर आपको कन्फ्यूज़न है, क्लैरिटी नहीं मिल रही है, बहुत टाइम से वेटिंग एनर्जी चल रही है, कोई नो कॉन्टैक्ट में है, बात नहीं हो पा रही है, आपके मन में बहुत सारे सवालात हैं, जवाब नहीं मिल पा रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा सोचते हैं, तो इन चीज़ों से आपको ओवरकम करना है। दैट मीन्स अननेसेसरीली बहुत ज़्यादा नहीं सोचना है, अपनी लाइफ को एंजॉय करना है, बिकॉज डिवाइन की blessing आपके साथ है। जो आपका मुश्किल टाइम था वो ऑलरेडी निकल चुका है, तो ओवरथिंक कम से कम करें। अब आगे का टाइम आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है। नाइट ऑफ वैंड्स, आगे के टाइम में आप जिसका वेट कर रहे हो वो पर्सन आपके लाइफ में आने वाले हैं। एंड वो पर्सन आपके लिए बहुत पैशनेट होने वाले हैं, इम्पेशेंट होने वाले हैं, आपको क्लैरिटी देने वाले हैं। और अगर आप किसी कैरियर की अपॉर्चुनिटी का वेट कर रहे हो तो वो भी अपॉर्चुनिटी आपको मिलने वाली है। आपके बच्चे का कैरियर भी अच्छा रहेगा अगर बच्चे की आपको फिक्र थी। दैट मीन जिन भी चीज़ों को आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, जिन चीज़ों के लिए आप प्रे कर रहे हो, इन फ्यूचर माता रानी की blessing से वो सभी चीज़ें आपके मिल रही हैं। विश फुलफिलमेंट, आप लोगों की विश फुलफिलमेंट हो रही है। Aries, Leo, Sag, Cancer, Pisces, Scorpio, आप या आपके partner sun moon Venus rising sign में हो सकते हैं। तो फाइनली इससे अच्छा कार्ड हो नहीं सकता जिसमें माता रानी कह रही है कि आपकी कोई सी भी इच्छा है, बस आप विश्वास रखो, धैर्य रखो, सब्र रखो, प्रेयर्स मैनिफेस्टेशन करते रहो, गिव अप मत करो, बहुत जल्दी फुलफिल होने वाली है। चाहे वो जॉब से रिलेटेड हो, चाहे वो फाइनेंस से रिलेटेड हो, अपने बच्चे के बारे में हो, अपने पार्टनर के बारे में हो, जिस भी चीज़ का आपको वेट है, जो भी चीज़ आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, बहुत जल्दी आपकी इच्छाएं विश फुलफिलमेंट होने वाली हैं। एंड बाद में आप ऐसे कंफर्टेबल बैठ के राज करने वाले हो, क्योंकि मैक्सिमम एफर्ट्स आपने कर लिए, आपके कर्मास की ऑलमोस्ट क्लिनजिंग हो गई है।
अब हम चेक करेंगे कि आपके लिए क्या guidance है डिवाइन की, लेकिन एक guidance मुझे ये भी दिखाई देती है कि आपको चीज़ों को बैलेंस करके चलना है। दूसरी guidance ऑलरेडी दिखाई देती है कि ओवर थिंक नहीं करना है। तीसरी guidance ये दिखाई देती है गिव अप नहीं करना है। चौथी guidance फाइटिंग, हर चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं करना है। जो चीज़ आपको लगता है गलत है उसको एक्सेप्ट करने की ज़रूरत नहीं है। ट्रस्ट और भगवान पे, डिवाइन पे, खुद पे, अपने पर्सन पे, इस जर्नी पे ट्रस्ट बना के रखें। अब देखते हैं डिवाइन के मैसेजेस आपके लिए क्या हैं। आप में से बहुत सारे लोग सोल जर्नी में हैं और बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। प्रेजेंट में आपको लेना है, फ्यूचर की टेंशन नहीं, प्रेजेंट में जीना है, फ्यूचर की टेंशन नहीं करनी है, पास्ट के बारे में ओवर थिंक नहीं करनी है। एंड सरेंडर टू डिवाइन। जो प्रॉब्लम्स आपसे सॉल्व ना हो, जिन चीज़ों पे लगे कि कंट्रोल आपका नहीं है, उन चीज़ों को कंट्रोल करने की कोशिश मत करें, डिवाइन पर छोड़ दें। और ब्लेसिंग्स हैं, दिव्य संदेश हैं, आइए वन बाय वन पढ़ते हैं। The answers you need are coming. जो भी आंसर्स आपको चाहिए वो मिल रहे हैं with the help of divine, with the help of manifestation, with the help of efforts, and आप अपने गोल्स को अचीव करने वाले हैं, उसके बहुत पास हैं। तो बहुत ही ब्यूटीफुल ब्लेसिंग्स इन navratron में आपके पास आ रही है। अगर आपको क्लैरिटी चाहिए थी तो क्लैरिटी मिल रही है। अगर आपका कोई गोल था तो उस गोल के आप बहुत नियर हैं, बहुत जल्दी उसको अचीव कर लेंगे। रिकवरी आप लोगों की हो रही है एंड डिवाइन कहती है कि पॉजिटिव आप लोग रहना, नेगेटिव बिल्कुल मत होना, बिकॉज ऑलमोस्ट आप बहुत दुख झेल चुके हो, ऑलमोस्ट आप बहुत पेन झेल चुके हो, लेकिन अब आपके पेन ख़त्म होने का टाइम आ गया है, रिकवर होने का टाइम आ गया है, वेल सेटल होने का टाइम आ गया है। जो भी आपको आंसर्स चाहिए वो आंसर्स आपको फ्यूचर में मिलने वाले हैं। एंड अबंडेंस आपके लाइफ में finance, career, love life, relationship, सबको लेकर अबंडेंस में आ रही है, सबको लेके अबंडेंस आ रही है within the next few weeks. और ये रिजल्ट्स कब तक मिल जाएंगे? नेक्स्ट फ्यू वीक्स में। सो ये नवरात्रे पाइल वन के लिए बहुत सारी खुशियाँ लेकर आए हैं, बहुत सारी ब्लेसिंग्स लेकर आए हैं, बहुत सारी विशेस उनकी पूरी करने वाले हैं। विश फुलफिलमेंट का कार्ड ऑलरेडी है। आप लोगों को करना क्या है? गुस्सा कम करना है, ओवर थिंक कम करना है, पॉजिटिव रहना है, डिवाइन पर विश्वास रखना है, खुद पे विश्वास रखना है। एंड यही सब मैसेजेस हैं आपके लिए। आई होप कि आप लोगों से रेजोनेट की होगी, आपको पसंद आई होगी। For more clarity you can book your personal paid readings. Bye for now, good day, take care. So welcome pile two, जिन्होंने ये वाउज एंड प्रोमिसेस का कार्ड चूज किया था, जो कि ये बताता है कि अगर आपकी कोई भी मन्नतें हैं, कोई भी प्रोमिसेस हैं, कोई भी फैमिली के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो उसको बाखूबी निभाइए, बिकॉज उनको ना निभाने की वजह से कुछ अड़चने हो सकते हैं आप लोगों के काम में आ रही हूँ। अब हम लोग चेक करेंगे कि आप किन समस्याओं में हैं, उनके क्या सोल्यूशंस हैं, ये नवरात्रि आपके लिए क्या गुडनेस लेके आ रहे हैं, क्या ब्लेसिंग्स लेके आ रहे हैं, क्या guidance लेकर आ रहे हैं। तो your first card is queen of cups, Cancer, Pisces, Scorpio. Second card is page of pentacles, oh my god, Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Pisces, Scorpio. आप या आपके डियर नियरर वंस हो सकते हैं जिनके रिगार्डिंग आप ये वीडियो देख रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि फर्स्ट प्रॉब्लम मुझे लव लाइफ से रिलेटेड दिखाई देती है। Second is because of finance. हो सकता है पहले के कंपैरेटिवली आप लोग फाइनेंशियल कुछ इश्यूज फेस कर रहे हैं। And second thing is this कि आप लोग किसी अपने पार्टनर का वेट कर रहे हैं, लविंग और इमोशनल कनेक्शन का वेट कर रहे हैं, किसी को मिस कर रहे हैं। आप चाहते हैं कि कोई आपके लाइफ में आए और उसके बाद आपकी लाइफ जन्नत बन जाए, किसी का इंतज़ार है आपको। तो ये समस्याएं हैं आपकी। आप लोग बहुत इमोशनल हैं, ओवर सेंसिटिव हैं, वेल मैच्योर हैं, इंडिपेंडेंट हैं। और आप में से हो सकता है कि कुछ लोग एज में छोटे भी हों, जस्ट लाइक 18, 20, 25, एंड उन लोगों को अपना कैरियर बनाना हो। ऐसी भी चीज़ें दिखाई देती हैं कि आप किसी अच्छी कैरियर अपॉर्चुनिटी का वेट कर रहे हैं, राइट। अब हम चेक करेंगे कि आपके कार्ड्स क्या बताते हैं, नवरात्रि आपके लिए क्या khushkhabri लेकर आ रहे हैं। Your first card is eight of pentacles, your second card is three of swords, your third card is ace of pentacles, oh my god, your fourth card is the tower, and your fifth card is the devil. तो कैप्रिकॉन हो सकते हैं आप या आपके partners, sun moon Venus rising sign में, जेमिनी लिब्रा एक्वेरियस भी हो सकते हैं। नवरात्रि आपके लिए क्या khushkhabri लेकर आ रहे हैं? नवरात्रि आपके लिए ये khushkhabri लेकर आ रहे हैं कि जिस अपॉर्चुनिटी का वेट कर रहे हैं, जिस अवसर का वेट कर रहे हैं, जिन चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, वो with the help of divine blessings, माता रानी की कृपा से वो सब चीज़ें आपको मिलने वाली हैं, वो ब्लेस होने वाली हैं, जिनसे आपकी लाइफ फ्लोरिश हो जाएगी। जिन चीज़ों के लिए आपने बहुत हार्ड वर्क किए थे वो रिजल्ट्स अब आपको मिलेंगे। लेकिन वहीं मुझे कुछ लोगों के लिए लगता है कि माता रानी कहती हैं कि कुछ रिश्ते, कुछ जॉब या कुछ प्रोफेशन ऐसे हैं जो आपको सिर्फ दर्द दे रहे हैं, जो आपको सिर्फ परेशानी दे रहे हैं। ब्लेसिंग्स में हमेशा पॉजिटिविटी नहीं मिलती, नेगेटिविटी भी रिमूव होती है। तो अगर कुछ चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा टॉक्सिक हैं, बहुत ज़्यादा डोमिनेंट हैं, बहुत ज़्यादा असहनीय हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसमें सिर्फ आप एफर्ट्स लगाते जा रहे हो, आप अपनी जान लगाते जा रहे हो और उन चीज़ों में आप लोग फंसते जा रहे हो। ये ब्लैक मैजिक एनर्जीज हो सकती हैं, कुछ बैड रिश्ते हो सकते हैं, कुछ बैड प्रोफेशन हो सकते हैं, कोई बैड ऑफिस का एनवायरनमेंट हो सकता है। तो माता रानी कहती है कि navratron में आप उनसे निजात पा लोगे। दैट मीन्स नेगेटिविटी रिमूव होनी स्टार्ट हो जाएगी एंड कैरियर अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी। रेस्ट अगर किसी और अपॉर्चुनिटी का वेट है तो वो भी आपको मिलेगी। जिन चीज़ों के लिए आप बहुत एफर्ट लगा रहे हो, ऑलमोस्ट अब टाइम आ गया है उन एफर्ट्स के रिवॉर्ड लेने का।
उन रिश्तों के, उन काम के, उन मेहनत के फल को काटने का, पाने का। कुछ लोगों को हो सकता है कि जब आ, कोई ऐसा रिश्ता रिमूव हो जो कि बहुत टॉक्सिक हो तो थोड़ा दुख भी हो, बट ये दुख आपकी खुशी के लिए है, बिकॉज सारी उम्र आप उस रिश्ते में बंद के रह जाओगे और कुछ नहीं कर पाओगे। तो अगर कुछ ऐसा होता है तो दिस इज़ फॉर यू. कहते हैं खुद अपनी मर्ज़ी से हो तो बहुत अच्छा होता है, बहुत खुशी होती है। समटाइम कुछ चीज़ें अपनी मर्ज़ी से नहीं होती हैं तो उसमें खुदा की मर्ज़ी होती है, और जिसमें खुदा की मर्ज़ी होती है ना, वो हमें शायद उस टाइम पेन देती हैं क्योंकि वो हमारे हमारे अकॉर्डिंग नहीं होती हैं, बट बाद में समझ में आता है हमें कि वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी, राइट। तो अब मैं चेक करती हूँ कि डिवाइन आपको क्या संदेश देना चाहती है, क्या ब्लेसिंग्स आपको और आ रही हैं। लिसन टू योर इंट्यूशन, अपनी इंट्यूशन को सुनो। आप लोग बहुत इंट्यूटिव हो, आपको ड्रीम्स में भगवान कांटेक्ट करते हैं, आपको एंजल नंबर्स दिखते हैं, तो आप उनसे कांटेक्ट करो एंड देखो कि क्या सही है क्या गलत है, किन चीज़ों को रिमूव करने की ज़रूरत है एंड किन चीज़ों को अचीव करने की ज़रूरत है। अगर कोई नया पर्सन लाइफ में आ रहा है और आप सिर्फ पुराने पर्सन पे स्टक हो तो एक बार चांस दे दो यार। इंट्यूशन को सुनो, आपकी इंट्यूशन क्या कहती है। रोमांस, नया रोमांस आपकी लाइफ में आ रहा है। कुछ लोगों की लाइफ में ऑलरेडी पुराना romance, that means soulmate, twin flame connection. No need to worry, divine, Mata Rani, angels navratron पे यही कह रहे हैं कि आप लोगों को चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यू आर रेडी, अब आप रेडी हो पॉजिटिविटी गेन करने के लिए, नेगेटिविटी रिमूव करने के लिए। एंड आपके लिए guidance क्या है? चेंज। आपकी लाइफ में आगे ब्यूटीफुल चेंजेस आने वाले हैं, जो आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, जो आप चाहते हो वो होने वाला है। सो होपफुल रहो, गुड न्यूज़ है आपके लिए। रीबर्थ, रीबर्थ कुछ लोगों का होगा, आ, सारी नेगेटिव चीज़ें रिमूव हो जाएंगी एंड एक नया बर्थ होगा जिसमें आप ओनली पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ोगे। डू नॉट जज, जज मत करना। कोई चीज़ अप, आपके अकॉर्डिंग नहीं होती है तो उसमें आपका फ़ायदा ही है। तब ये मत सोचना कि भगवान ने आपकी नहीं सुनी, भगवान है ही नहीं, भगवान होता ही नहीं है। नॉट लाइक दिस. सरेंडर, जो चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं है, surrender to divine, because divine से अच्छा जस्टिस कोई नहीं कर सकता। लिव इन द प्रेजेंट, ये कार्ड पाइल वन में भी आया था, तो अगर आप चाहें तो पाइल वन भी चेक कर सकते हैं। मेडिटेशन, आप इंट्यूटिव हैं, मेडिटेशन करते रहिए, प्रेजेंट में जिए, डिवाइन को सरेंडर कर दें, नेगेटिव ना हो। अगर कुछ बुरा हो भी रहा है, कुछ छूट भी रहा है, तो वो जस्ट फॉर पॉजिटिविटी, या तो वो बिल्कुल ही आ, बिल्कुल ही क्या कहना चाहिए मुझे, रेनोवेट होके आएगा। दैट मीन्स एक ऐसी फॉर्म में आएगा कि जब वो आपको आपके लायक बन जाए, और अगर ऐसी फॉर्म में वो नहीं आता है तो ये समझ लीजिए कि वो आपका था ही नहीं।
वो आपके लायक ही नहीं था। Be bold and make the first move. First move लीजिए, जो भी आप सोच रहे हैं, अगर आपको लगता है आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, तो माता रानी कह रही है ज़रूर लीजिए, बोल्ड बनिए। जो hard work is paying off. मैंने ऑलरेडी ये चीज़ बताई कि जिन चीज़ों के लिए आप बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, फाइनली आपको रिवॉर्ड्स मिलने वाले हैं। तो ये blessing है on Navratra. A personal issue reach resolution. Oh my god, it's time to release negativity. मैंने ऑलरेडी बोला कि यहाँ पे कुछ लोगों के साथ, वैसे तो सबके साथ बहुत अच्छा हो रहा है, लेकिन कुछ लोगों के साथ नेगेटिविटी रिलीज़ होगी तो ऑब्वियस है कि थोड़ा सा सैड वो होंगे, बिकॉज जब हम बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी से घिर जाते हैं और वो रिलीज़ होती है तो वो थोड़ा सा इम्बैलेंस करती है, बट फाइनली सब कुछ बहुत अच्छा होने वाला है। और new start is coming, rebirth हो रहा है, न्यू स्टार्ट हो रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, और क्या चाहिए, परिवर्तन हो रहा है, दुर्गा से काली का परिवर्तन, न्यू एक्सपीरियंसेस होंगे, न्यू जर्नी होगी, न्यू लाइफ होगी। तो ये थी पाइल टू की रीडिंग। आई होप कि आप लोगों से रेजोनेट की हो, आपको पसंद आई हो। माता रानी कह रही है कि चिंता करने की कोई बात नहीं है, वो आपके साथ हर मोड़ पर हर कदम पर है। सो जय माता दी, happy Navratri. For more clarity you can book your personal paid readings. Bye for now, good day.